हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में आज हम पढ़ेंगे हरियाणा का इम्पोर्टेंट टॉपिक, हरियाणा के राज्यपाल। ठीक है, क्योंकि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन राज्यपाल से पूछे जा सकते हैं। अभी जैसे आपने देखा एग्जाम हुए तो वहाँ पर भी जो है राज्यपाल से क्वेश्चन देखने को मिले, चाहे ये पूछा गया कि कौन सा राज्यपाल जो है किस नंबर का है या फिर आ, वो कहाँ से बिलोंग करते हैं। ठीक है, इसके अलावा और भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। पहला पूछा जा सकता है सबसे लंबा कार्यकाल किसका रहा या सबसे कम कार्यकाल जो है किसका रहा और कितने दिन तक रहा। तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो है हम जानेंगे राज्यपाल के बारे में, और वो भी हरियाणा के। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले जो भी बच्चे हरियाणा कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं या इसके अलावा अगर आप Gram Sachiv के एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं और मॉक टेस्ट लेना चाहते हैं तो Pariksha App पर जो है मॉक टेस्ट अवेलेबल है। इन मॉक टेस्ट को खरीदने के लिए आप हमारा कोड यूज़ कर सकते हैं। कोड है TOPPERS50। अगर आप कोड यूज़ करेंगे तो आपको मॉक टेस्ट में 50% का ऑफ मिल जाएगा। ओके, तो जो बच्चा लेना चाहे ले सकता है। ठीक, चलिए अभी हम शुरू करते हैं राज्यपाल के बारे में पढ़ना। तो सबसे पहले हम थोड़ी बहुत चीज़ें राज्यपाल के बारे में जानेंगे कि राज्यपाल का जो भी वर्णन है वो कहाँ पर मिलता है या कौन नियुक्ति करता है और इसकी जो नियुक्ति करने की एज होती है वो मिनिमम कितनी होनी चाहिए। तो वही सारी चीज़ें जो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर रहे हैं राज्यपाल की। तो हर एक राज्य का एक राज्यपाल होगा, इस बात का जो वर्णन है ये किस आर्टिकल में मिलता है, सबसे पहले यही बात पता होनी चाहिए। तो अनुच्छेद 153 में जो है इसके बारे में मिलता है कि हर एक राज्य का क्या होगा, एक राज्यपाल होगा, प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा। अनुच्छेद 53 में क्या कहा गया है कि प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा, प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा। लेकिन आपने देखा होगा कई बार क्या होता है कि एक ही राज्यपाल दो, जो है दो जगह पर होता है, यानी कि दो राज्यों का एक ही राज्यपाल होता है। तो फिर ऐसा क्यों? क्योंकि जब संविधान में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा तो ऐसा क्यों? तो ये किया गया सातवें संविधान संशोधन के तहत। अब ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि सातवां संविधान संशोधन हुआ कब? तो सातवां संविधान संशोधन जो था ये 1956 में हुआ, जिसके तहत क्या किया गया कि एक ही व्यक्ति को जो है दो या दो से अधिक राज्यों का क्या है राज्यपाल बनाया जा सकता है। तो ये पॉइंट यहाँ से पूछा जा सकता है आपसे कि किस अनुच्छेद के तहत, सॉरी किस संशोधन के तहत जो था ये किया गया था। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं कि मिनिमम एज जो है वो राज्यपाल के लिए कितनी होनी चाहिए। तो मिनिमम एज की अगर मैं बात करूं तो राज्यपाल की लगभग लगभग कार्यशक्तियां वैसी ही हैं जिस तरीके से राष्ट्रपति की होती हैं। जैसे राष्ट्रपति के लिए एज जो है वो 35 होनी चाहिए, राज्यपाल के लिए भी कितनी उम्र होनी चाहिए, 35 ही एज होनी चाहिए। इसके अलावा आ, और क्या योग्यता होनी चाहिए उसमें, विधानसभा के सदस्य बनने की योग्यता होनी चाहिए, सिर्फ ये। उसके बाद एक और क्वेश्चन आता है कि आपसे चार ऑप्शन दिए होंगे और पूछा जाएगा कि इनमें से कौन है जो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत जो है पद धारण करता है, तो वो है राज्यपाल। तो राज्यपाल जो है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत जो है पद धारण करता है। ठीक है, ये चीज आपको इसमें पता होनी चाहिए। तो ये क्वेश्चन यहां से बनता है, पूछा जा सकता है। टाइम पीरियड अगर आपसे पूछा जाए तो पांच वर्ष जो है राज्यपाल का टाइम पीरियड होता है। इसके अलावा शपथ कौन दिलाता है राज्यपाल को, या, या कह लीजिए कि राज्यपाल जो होता है शपथ किसके सामने लेता है, तो उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के सामने जो है राज्यपाल शपथ लेता है। ठीक है, तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के सामने। ठीक है, और अगर मुख्य न्यायाधीश ना हो तो कोई भी जो वरिष्ठतम न्यायाधीश होता है उसके सामने जो है शपथ लेता है राज्यपाल। ठीक, चलिए इसके अलावा यहां से जो क्वेश्चन आता है कि राज्यपाल किस किस की नियुक्ति करता है, ये क्वेश्चन बड़ा आता है। देखिए राज्यपाल जो है आ, सबसे पहले राज्य लोक सेवा आयोग के जो सदस्य होते हैं, आपसे क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है ये कि राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है, तो कौन करता है? राज्यपाल जो है इनकी नियुक्ति करता है, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति। दूसरा और किसकी करता है? एंग्लो इंडियन की। अब हमें पता है अगर मैं राष्ट्रपति की बात करूं तो राष्ट्रपति कितने एंग्लो इंडियंस को मनोनीत करता है? दो को। लेकिन राज्यपाल कितने को करता है? एक एंग्लो इंडियन सदस्य को क्या करता है? मनोनीत करता है। तो ये चीज इसमें याद रखिए। तीसरा, मुख्यमंत्री और मुख्य सॉरी मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद, इनकी नियुक्ति भी किसके द्वारा की जाती है? इनकी नियुक्ति भी किसके द्वारा हो जाएगी? रा, राज्यपाल के द्वारा। और एक और महाधिवक्ता, महा मिनट महाधिवक्ता को भी जो है कौन नियुक्त करता है? राष्ट्रपति ही नियुक्त करता है। तो ये चारों के चारों इंपॉर्टेंट है, याद रखिए कि राष्ट्रपति इन इनकी जो है नियुक्ति करता है। एक और क्वेश्चन आता है कि राज्य का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? राज्य का संवैधानिक प्रधान तो कौन होता है? राज्यपाल होता है। सॉरी, ये राष्ट्रपति लिख दिया मैंने, राज्यपाल करता है इनकी नियुक्ति। ठीक है, तो राज्यपाल होता है। जैसे अगर आपसे पूछा जाए केंद्र का या संघ का संवैधानिक प्रधान कौन होता है तो राष्ट्रपति होता है, और अगर राज्य का पूछा जाता है तो वो कौन होता है? राज्यपाल होता है। ठीक है, तो लगभग लगभग चीजें जो होती हैं दोनों में सेम ही होती हैं। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट इसमें आप याद रखिएगा। ओके, बाकी देखिए जैसे अब अगर बात करने चलें कि इसकी योग्यता किस आर्टिकल में है तो वो एक पॉलिटी का अलग टॉपिक हमारा बन जाता है। इसमें हमें सिर्फ मेन मेन चीज़ें थी जो पता होनी चाहिए थी। अब आगे हमारा जो मेन टॉपिक है वो है हरियाणा के राज्यपाल के बारे में पढ़ना, तो हम उस पर फोकस करते हैं। ठीक है, चलिए अगला देखिए, देखिए, सबसे पहले पढ़ रहे हैं हम हरियाणा के पहले गवर्नर के बारे में। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है कि हरियाणा के पहले गवर्नर कौन थे, हरियाणा के पहले राज्यपाल कौन थे। तो हरियाणा के पहले राज्यपाल कौन थे? धर्मवीर थे। ठीक है, अब यहाँ से जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो क्या है कि धर्मवीर जो पहले राज्यपाल रहे उनका संबंध किस राज्य से था। एक और चीज़ आप याद रखिए कि राज्यपाल जो बनाए जाते हैं वो उसी राज्य के नहीं होते हैं, वो किसी और राज्य के जो है होते हैं। ठीक है, अगर आपने देखा होगा तो हरियाणा का आप कोई भी राज्यपाल देखिए वो हरियाणा का नहीं है, किसी और राज्य से जो है वो बिलोंग करते हैं। ठीक है, तो धर्मवीर भी जो है हरियाणा से बिलोंग नहीं करते थे। कहाँ के रहने वाले थे? यूपी के बिजनौर में जो था इनका जन्म हुआ था। ठीक है, यूपी के बिजनौर में इनकी जो शिक्षा हुई वो हुई लखनऊ और इलाहाबाद में। शिक्षा कहाँ पर हुई? लखनऊ और इलाहाबाद में जो थी इनकी शिक्षा हुई थी। इसके अलावा ये सिर्फ हरियाणा के ही राज्यपाल नहीं रहे, हरियाणा के राज्यपाल के अलावा ये वेस्ट बंगाल, पंजाब, कर्नाटक यहाँ के भी क्या रहे? राज्यपाल रहे। ठीक है, और भारत सरकार के पूर्व कैबिनेट सचिव भी थे। भारत सरकार के पूर्व कैबिनेट सचिव भी जो थे ये रहे थे। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे इनकी टाइमिंग से क्वेश्चन आ सकता है कि टाइमिंग क्या रही। तो जब हरियाणा बना था, हरियाणा बना 1 नवंबर 1966 को, तो उस दिन से लेकर 14 सितंबर 1967 तक इनका कार्यकाल रहा। ठीक है, तो 1 नवंबर 1966 से लेकर 14 सितंबर 1967 तक धर्मवीर जो थे ये हरियाणा के पहले गवर्नर रहे। 1906 में जो था इनका जन्म हुआ था। एजुकेशन मैंने आपको बता दी, लखनऊ और इलाहाबाद में इनकी एजुकेशन हुई। आ, जो लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स था वहाँ पर भी जो है ये आ, आ, इन्होंने ज्वाइन किया था। ठीक है, तो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट थी धर्मवीर का कार्यकाल था कि कितना जो है आ, हरियाणा के पहले राज्यपाल जो थे कब से कब तक चुने गए, कहाँ पर इनका जन्म हुआ। शिक्षा वगैरह नहीं पूछी जाती है बट मैंने फिर भी आपको बता दी है। वेस्ट बंगाल और कर्नाटक के जो है ये साथ साथ में राज्यपाल रहे हैं, हरियाणा के भी रही, लेकिन यहाँ इन इनके भी जो थे ये राज्यपाल रहे थे, मैसूर मैसूर के भी राज्यपाल रहे थे ये। ठीक है, और स्पोर्ट्स पर्सन थे और माउंटेनियर थे ये। Sports person, sportsman, sports person and हाँ कुछ भी आप लिख लीजिए, माउंटेनियर।
इसके अलावा he was the first Indian to cross the Tralee pass in Himalaya, मतलब पहले, पहले इंडियन थे जिसने ट्रेल्स पास इन हिमालय, यानी कि जो दर्रा है उसको पार किया था। ठीक है, ठीक, तो आपसे अगर पूछा जाए कि कौन से राज्यपाल थे जिसने ट्रेल दर्रे को जो है क्रॉस किया था, तो वो हरियाणा के पहले गवर्नर थे और ये पहले पर्सन थे, ये चीज़ इसमें याद रखिएगा। ठीक है, चलिए सेकंड पर आते हैं वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती। ये जो हैं हरियाणा के सेकंड राज्यपाल रहे, सेकंड राज्यपाल। एक और क्वेश्चन जो यहाँ से पूछा जाता है कि सबसे लंबा कार्यकाल किस राज्यपाल का रहा, तो वो रहा वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती का। ठीक है, सबसे लंबा कार्यकाल। अब पूछा जा सकता है ना कि कब से कब तक जो था ये कार्यकाल इनका रहा था, तो स-, अ, ये रहा 15 सितंबर यानी कि 15/9/1967 से लेकर 26 मार्च 1976 तक। ठीक है, तो ये टाइम पीरियड आप इसमें याद रखिएगा। तो आप देख सकते हैं कि लगभग, आ, तीन छः नौ दस, दस साल लगभग, लगभग आप सॉरी दस, हाँ टेन, टेन ईयर्स, लगभग टेन ईयर्स जो है इनका कार्यकाल रहा वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती का। और यहाँ से ये मेन क्वेश्चन पहले, वैसे पहले पूछा जा चुका है कि सबसे लंबा कार्यकाल किस, अ, राज्यपाल का रहा है, तो वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती का। दूसरी चीज़ इसमें आपको, अ, जो सीक्वेंस है वो भी आप याद रखिएगा, क्योंकि जैसे मुख्यमंत्री की सीक्वेंस पूछ ली गई थी, वो आपसे राज्यपाल की सीक्वेंस भी पूछ सकते हैं। जैसे ये भी क्वेश्चन पूछा गया कि इनमें से कौन-कौन से राज्यपाल बन चुके हैं और कौन से नहीं बने हैं, तो सारी चीज़ें हमें इसके बारे में याद रखनी होंगी। तो पहला वाला हमने पढ़ा कि पहले जो राज्यपाल रहे वो धर्मवीर है, वो सबको पता है। दूसरा भी हम सबको पता है बी एन चक्रवर्ती जो हैं वो जो थे सेकेंड राज्यपाल जो थे रहे थे। ठीक है, इसके अलावा यहाँ से जो दूसरा क्वेश्चन आ सकता है कि ये कहाँ से बिलोंग करते थे, तो ये आप नाम से भी पता कर सकते हैं, चक्रवर्ती तो कहाँ पे हो सकते हैं, वेस्ट बंगाल, यानी कि ये कलकत्ता से बिलोंग करते थे। ठीक है, इनकी शिक्षा जो हुई वो भी वहीं पर जो थी हुई थी। अब इनमें से एक और क्वेश्चन आता है कि पहला राष्ट्रपति शासन जब लगा उस वक्त राज्यपाल कौन थे, तो राज्यपाल उस वक्त कौन थे, बी एन चक्रवर्ती थे। तो प्रथम राष्ट्रपति शासन, प्रथम राष्ट्रपति शासन कब लगा, ये क्वेश्चन भी बहुत बार एचएससी पूछ चुकी है। तो 1967 में प्रथम राष्ट्रपति शासन लगा था। राज्यपाल हमने देख लिया कि राज्यपाल उस वक्त कौन थे, राज्यपाल थे बी एन चक्रवर्ती। ठीक है, अब यहां से ये पूछा जा सकता है कि राष्ट्रपति कौन थे जब हरियाणा में पहला राष्ट्रपति शासन लगा, तो उस वक्त राष्ट्रपति थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। ठीक है, और पीएम कौन थे, इंदिरा गांधी।
ठीक है, तो ये हो गया। ओके, अब राष्ट्रपति शासन लगा है तो राज्यपाल बी एन चक्रवर्ती, राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन और पीएम इंदिरा गांधी। तो ये सारे पॉइंट इसमें याद रखिए। जन्म मैंने आपको बता ही दिया है, ये कलकत्ता से बिलोंग करते थे। ठीक है, ओके, तो सेकंड राज्यपाल हो गया। उसके बाद आते हैं तीसरे राज्यपाल। तीसरे राज्यपाल थे रंजीत सिंह नरूला। तीसरे जो राज्यपाल रहे वो कौन रहे? रंजीत सिंह नरूला रहे। और इनका जो कार्यकाल माना जाता है वो माना जाता है 27 मार्च 1976 से 13 अगस्त 1976। आप देख सकते हैं बिल्कुल थोड़ा सा टाइम पीरियड, मतलब थोड़े से टाइम के लिए जो थे ये क्या रहे थे, आ, राज्यपाल रहे थे। ठीक है, खालसा स्कूल में जो था इनकी एजुकेशन हुई थी लाहौर में। इसके अलावा ये फिर पंजाब से ही बिलोंग करते थे। दिल्ली हाई कोर्ट में इन्होंने काम किया, तो ये जस्टिस भी रहे हैं। ओके ओके हाँ, चीफ जस्टिस रहे ये, चीफ जस्टिस रहे पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के, कब? 1974 में। ठीक है, और फिर गवर्नर ये चुने गए थे, वैसे कार्यकारी चुने गए थे, आप कह सकते हैं इनको एक्टिंग गवर्नर जो थे ये चुने गए थे 27 मार्च 1976 से 14 अगस्त 1976 तक। तेरह चौदह ये डेट आप देख सकते हैं, कई बार मतलब इन्हें अपनी साइट पर कहीं कहीं पे तेरह कहीं पे चौदह दी गई है, तो आप लगभग लगभग जो है याद रख सकते हैं तेरह अगस्त उन्नीस सौ छिहत्तर को। बाकी इनके बारे में ज़्यादा पूछा नहीं जाता है, बट सिर्फ आप नाम इसका याद रख सकते हैं। ओके, इससे ज़्यादा मे भी ना पूछिए कुछ भी। ठीक, चलिए अगला देखिए। ओके, फोर्थ नंबर पर जो रहे वो रहे जयसुख लाल हाथी। तो अभी आपने देखा भी होगा आ, पुलिस का जो पेपर हुआ उसमें नाम आया हुआ था कि इनमें से कौन से राज्यपाल नहीं है, तो जयसुख लाल हाथी इसमें दिया गया था। ओके, तो जयसुख लाल हाथी का अगर हम कार्यकाल देखें तो ये जो थे आ, इनका जन्म पहले पता होना चाहिए। जयसुख लाल का हाथी का जो जन्म था ये हुआ था सौराष्ट्र में, या आप कह सकते हैं बम्बई में। अभी कहाँ पर है? बम्बई में। ठीक है, कहाँ पर हुआ था इनका जन्म? बम्बई में हुआ था। और जयसुख लाल हाथी जो थे ये पंजाब के गवर्नर और केंद्रीय मंत्री भी जो थे रहे थे। और हरियाणा के ये राज्यपाल चुने गए 14 अगस्त 1976 से 23 सितंबर 1977 तक। ठीक है, मूली गुजरात में हुआ था इनका जन्म, आ, लेकिन अभी कहाँ पर है ये जगह? बम्बई में आती है। तो इन्होंने अपनी ये कर रखा, चलो देखिए वैसे जन्म याद रख लीजिए, मूली गुजरात में।
ठीक है, मुली गुजरात में जो था इनका जन्म हुआ था। बॉम्बे से जो थी इन्होंने डिग्री हासिल की थी और एडवोकेट भी रहे ये, कहाँ पर? बॉम्बे हाई कोर्ट में ही। बॉम्बे हाई कोर्ट में क्या रहे? एडवोकेट भी जो थे रहे थे। ठीक है, और हाँ फिर राज्यपाल ये थे ही, तो बाकी ज़्यादा कुछ यहाँ से पूछा नहीं जाएगा, तो ज़्यादा हमें पढ़ना भी नहीं है। चलिए आगे देखते हैं। ये चौथे नंबर के थे। अब बात आती है हरचरण सिंह बरार, ये पांचवें नंबर के रहे। हरचरण सिंह बरार, जिनका कार्यकाल रहा 24 सितंबर 1977 से 9 दिसंबर 1979 तक। ठीक है, कौन रहे? हरचरण सिंह बराड़ रहे। बस इतना ही आप इसके बारे में याद रख सकते हैं, ज़्यादा रखने की ज़रूरत नहीं है। सरी आ, इनका जो जन्म हुआ था श्रीअंगा फरीदकोट में हुआ था, पंजाब में। ठीक है, पंजाब फरीदकोट में जो था इनका जन्म हुआ था। तो मतलब ये हरियाणा के नहीं थे, आ, वो हम पहले ही पढ़ चुके हैं। जो अलग उससे बिलोंग करते हैं उन्हें जो है राज्यपाल बनाया जाता है। एक राज्य का राज्यपाल वहीं का नहीं हो सकता। ये सिर्फ एक ही बार हुआ है जहाँ पे वेस्ट बंगाल के जो थे धर्मवीर, ठीक है, धर्म धर्मवीर पढ़े थे ना हमने, आ, ओके, बस आ, इतना ही याद रखना है कि आ, एक राज्य का राज्यपाल उस राज्य से बिलोंग नहीं कर सकता है। ठीक है, तो हरचरण सिंह बरार का जन्म पंजाब फरीदकोट में हुआ था। इसके अलावा और कुछ याद रखने की इसके बारे में ज़रूरत नहीं है और ना ही अभी तक ऐसा कुछ पूछा गया है जो इम्पोर्टेंट हो। ठीक है, चलिए अगले हैं पांचवें नंबर पर रहे जो हर हरचरण सिंह बरार। उसके बाद देखिए, उसके बाद आए सुरजीत सिंह संधावालिया। ठीक है, ओके, चीफ जस्टिस रही है पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के 1978 टू नवंबर 1983 और हरियाणा के जो है राज्यपाल भी जो थे रहे थे। इनका जो कार्यकाल रहा सुरजीत सिंह संधावालिया का, ये रहा 10 दिसंबर 1979 से 27 फैब 1980 तक। इनका जन्म जो था आ, पाकिस्तान में हुआ था उस वक्त 1925 में। तो अभी आप कह सकते हैं कि ये पंजाब से जो थे बिलोंग करते थे। ठीक है, पटना हाई कोर्ट में भी जो था इन्होंने काम किया था। 2007 में जो थी इनकी डेथ हो गई थी। बाकी चीज़ें याद रखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आ, ये याद रखिए बिलोंग कहाँ से करते थे, तो पंजाब या पाकिस्तान के आ, लैलापुर कोई जगह थी, L Y double L A P U R, यहाँ से इनका जन्म जो था हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है सेवेंथ नंबर पे आते हैं गणपत राय देवजी तापसे। गणपत राय देवजी तापसे ये बिलोंग करते हैं मुंबई से। इन्होंने जो है एलएलबी किया पुणे से, ठीक है। नाम से आप वैसे बता सकते हैं कि कहाँ से बिलोंग करते हैं। तो गणपत राय देवजी तापसे जो थे ये बम्बई के रहने वाले थे और इनका जो कार्यकाल रहा वो रहा 28 फरवरी 1980 से 13 जून 1984 तक, ठीक है। तो ये इनका जो था कार्यकाल रहा था। ओके, इसके अलावा एक और बार राष्ट्रपति शासन जो था लग चुका था, हम डिस्कस नहीं किया वो, तो उस वक्त कौन थे तो वो देख लेते हैं। देखिए हाँ, पहला हमने 1967 में पढ़ा था और दूसरा 1977 में लगा था दूसरा राष्ट्रपति शासन। उस वक्त कौन थे राज्यपाल? जयसुख लाल हाथी थे। यहाँ से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है कि राज्यपाल उस वक्त कौन थे, तो जयसुख लाल हाथी थे। अब यहाँ से राष्ट्रपति आ सकता है। राष्ट्रपति जब हम पहला लगा था तो उस वक्त राष्ट्रपति थे डॉक्टर जाकिर हुसैन, और जब दूसरा राष्ट्रपति शासन हरियाणा में लगा उस वक्त बी डी जती, बी डी जती ये जो थे राष्ट्रपति थे। और पीएम कौन थे? मोरारजी देसाई थे, मोरारजी देसाई, ठीक है, ये उस वक्त पीएम थे। तो यहाँ से जयसुख लाल हाथी से ये चीज़ और ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, सुरजीत सिंह संधावालिया जो था हमारा हो गया था। गणपत राय देवजी तापसे पुणे से बिलोंग करते थे, ये 1984 तक रहा था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है एस एम एच बर्नी। इसका ना पूरा नाम आपसे पूछा जा सकता है, तो इनका पूरा नाम था सैयद मुजफ्फर हुसैन बर्नी, ठीक है। तो ये इनका पूरा नाम था एस एम एच बर्नी। इनका जन्म आपसे पूछा जा सकता है, तो इनका जो जन्म हुआ एस एम एच बर्नी का, ये हुआ था बुलंदशहर यूपी में, बुलंदशहर यूपी में, ठीक है। ये सिर्फ हरियाणा के ही राज्यपाल नहीं रहे, त्रिपुरा, नागालैंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, इनके भी जो थे राज्यपाल रहे थे, ठीक है, सिर्फ बस यहाँ से यही जो है इम्पोर्टेंट बनता है, बाकी आ, कुछ नहीं है इसमें इम्पोर्टेंट। ओके, चलिए अगला नाम इम्पोर्टेंट है, नहीं ये नहीं है, ये है हरि आनंद बरारी। ओके, हरि आनंद बरारी जो थे ये नाइन्थ नंबर के जो है राज्यपाल रहे, हरि आनंद बरारी, जिनका कार्यकाल अगर मैं बात करूं हरि आनंद बरारी का तो एक मिनट उसका कार्यकाल रह गया है, आ, वो देख लेते हैं एक, एक बार। एस एम एच बर्नी का जो है कार्यकाल कब से कब तक रहा, तो 14 जनवरी 1984 से लेकर 21 फरवरी 1988 तक जो था इनका कार्यकाल रहा था। ठीक है, ओके, चलिए अब 21 फरवरी तक इनका रहा, उसके बाद 22 फरवरी से शुरू हो गया किनका, हरिनानंद बिहारी का। कब से? 22 फरवरी 1988 से लेकर 6 फरवरी 1990 तक जो था इनका कार्यकाल रहा था। ठीक है, इनका आ, जो जन्म हुआ था ये भी कलकत्ता से ही जो है बिलोंग करते थे श्री बरारी। ठीक है, वहीं पर जो थी इन्होंने वकालत वगैरह जो आ, की थी या आ, इनकी जो पढ़ाई हुई वहीं पर जो थी हुई थी। ठीक है, और ये एक क्या थे, आईबी ऑफिसर थे, इंडियन इंटेलिजेंस ब्यूरो के ऑफिसर रहे हैं Hari Anand Barari, Indian Intelligence Bureau officer थे ये। ठीक है, okay, he was born in Bikrampur, Vikrampur में जो था इनका जन्म हुआ था। ठीक, तो बस इतना ही इसमें के बारे में याद रख रहे हैं। चलिए अगला नाम इंपॉर्टेंट है धनिक लाल मंडल। क्यों मंडल है? क्योंकि तीसरा राष्ट्रपति जो शासन था वो इन्हीं के काल में लगा था। तो तीसरे जो नाम आते हैं श्री धनिक लाल मंडल, जिनका कार्यकाल रहा सेवन फरवरी 1990 से 13 जून उन्नीस सौ पचानवे। ठीक है, आ, बिहार में जो है इनका जन्म हुआ था। ठीक है, और तीसरा जो राष्ट्रपति शासन लगा उस वक्त राष्ट्रपति सॉरी राज्यपाल कौन थे? धनिक लाल मंडल ही थे। तो तीसरा जो था इनके टाइम पर लगा था। ठीक है, देखिए पहला कब लगा? जब बी एन चक्रवर्ती थे, दूसरा जयसुखलाल हाथी के टाइम पर लगा और तीसरा राष्ट्रपति शासन धनिक लाल मंडल के टाइम पर लगा था। ठीक है, तो तीनों ही इंपॉर्टेंट है और तीन बार ही जो है हरियाणा में राष्ट्रपति शासन लगा है। अब यहाँ से यहाँ से राष्ट्रपति पूछा जा सकता है कि तीसरा जब राष्ट्रपति शासन लगा उस वक्त राष्ट्रपति थे कौन? तो आर वेंकटरमण थे, आर वेंकटरमण। ठीक है, पहले में कौन थे? डॉक्टर जाकिर हुसैन 1967 में, फिर दूसरा राष्ट्रपति शासन 1977 जीडी बत्ती थे, और तीसरे राष्ट्रपति शासन 1991 में कौन थे? आर वेंकटरमन थे। तो तीसरा कब लगा था? 1991 में लगा था, ये चीज़ भी याद रखिए। और पीएम आपसे पूछे तो कौन थे? पीवी नरसिम्हा राव थे, पीवी नरसिम्हा राव जो थे उस वक्त पी प्राइम मिनिस्टर थे। ठीक है, तो तीनों राष्ट्रपति शासन आपको याद रखने हैं। उस वक्त राज्यपाल कौन था, राष्ट्रपति कौन था और पीएम कौन थे। ठीक है, तो ये धनिक लाल मंडल के बारे में बस आपको पता होना चाहिए, बाकी कुछ और ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट बनता नहीं है। ठीक है, और इन्होंने जो है, जो जयप्रकाश नारायण थे उनका जो मूवमेंट था टोटल रिवोल्यूशन मूवमेंट, उसको भी ज्वाइन किया था। बिहार असेंबली से इस्तीफा देकर जो है इन्होंने ज्वाइन किया था किसको, टोटल रिवोल्यूशन मूवमेंट को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, अगले जो आते हैं वो आते हैं महावीर प्रसाद। ये भी नाम आपने देखा होगा, पेपर में था, जिसमें पूछा गया था कि इनमें से कौन जो है हरियाणा के राज्यपाल नहीं रहे हैं। तो महावीर प्रसाद भी जो है हरियाणा के राज्यपाल रहे, जिनका जन्म 14 जून उन्नीस सौ पचानवे को हुआ था। और ये सॉरी जन्म नहीं, कार्यकाल, ओके, 14 जून उन्नीस सौ पचानवे से लेकर 18 जून 2000 तक जो है इनका कार्यकाल रहा था। किसका? महावीर प्रसाद का। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? गोरखपुर यूपी, यूपी में जो है इनका जन्म हुआ था, गोरखपुर यूपी। ठीक है, तो यूपी से ये बिलोंग करते थे। वहीं फिर इन्होंने डिग्रियां तो बहुत की गई थी कि इन्होंने एलएलबी, लॉ वगैरह सब इन्होंने किया हुआ था। ओके, तो ज़्यादातर आपने देखा होगा जस्टिस वगैरह जो बने, लॉ वगैरह जो था इन्होंने किया ही हुआ था ज़्यादातर राज्यपाल जो भी हरियाणा की रहे हैं। तो बस यहाँ पे इनका सिर्फ ये याद रखिए कि कहाँ से जो है ये बिलोंग करते थे, that's it, बाकी कुछ नहीं पूछा जाएगा आपसे महावीर प्रसाद के बारे में। चलिए अगला देखिए, अगला जो नाम आता है, वेट, हम्म, अगला नाम आता है बाबू परमानंद का। बाबू परमानंद का जो कार्यकाल रहा वो रहा 2000 से लेकर 1 जुलाई 2004 तक। ठीक है, ये कब था? नाइनटीन्थ जून 2000 से लेकर 1 जुलाई 2004 तक, 4 सालों तक जो थे श्री बाबू परमानंद जो थे क्या रहे, हरियाणा के राज्यपाल रहे। ठीक है, और ये बिलोंग कहाँ से करते थे? डिस्ट्रिक्ट जम्मू, जम्मू, जम्मू से जो है ये बिलोंग करते थे। इनका जन्म जो था जम्मू में हुआ था। एमए इकोनॉमिक्स की हुई थी इन्होंने और एलएलबी की गई थी अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से। ठीक है, और ये पहली बार जो इलेक्ट हुए थे ये कहाँ से इलेक्ट हुए थे? जम्मू कश्मीर से ही जो है पहली बार इन्होंने, मतलब पहली बार ये सिलेक्ट हुए थे असेंबली में। उसके बाद फिर इनका सफ़र इसी तरीके से चलता रहा और दो, दो हज़ार में जाकर जो थे ये हरियाणा के राज्यपाल बनाए गए थे। ठीक है, चलिए उसके बाद आती हैं नेक्स्ट श्री ओम प्रकाश वर्मा। एक मिनट, ओम प्रकाश वर्मा, इनका जो कार्यकाल रहा वो रहा दो, वेट, 2 जुलाई 2004 से लेकर 7 जुलाई 2004 तक। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए हरियाणा का राज्यपाल जिसका कार्यकाल सबसे कम समय तक रहा, सबसे कम समय तक रहा, तो वो कौन थे? ओपी शर्मा, श्री ओम प्रकाश वर्मा, वर्मा थे सॉरी, ओके, तो ओपी वर्मा। ठीक, अब यहाँ से पूछा जा सकता है कि कितने दिन का रहा, तो ओनली 5 डेज का रहा, तो 5 दिन का जो था कार्यकाल इनका रहा था। ठीक, तो ये चीज़ इसमें बस याद रखिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वेट, अगला नाम है अखलक आर रहमान किदवई। ठीक है, इनका जन्म भी जो था गुजर सॉरी यूपी में हुआ था। ठीक है, कार्यकाल की अगर हम बात करें तो इनका जो कार्यकाल रहा वो रहा 7 जुलाई, जब ओपी वर्मा जो थे हटे थे 2004 से लेकर 27 जुलाई 2009 तक जो थे ये हरियाणा के राज्यपाल रहे थे। ठीक है, राज्यपाल से जो जो क्वेश्चन और बनते हैं वो मैं एक बार फिर से जो है आपको रिपीट करवा दूंगी कि जो जो इंपॉर्टेंट है वहां से बन सकते हैं, पूछे जा सकते हैं, वो देखेंगे। ठीक है, तो सिर्फ इतना इसमें याद रखिए कि ओपी वर्मा जो सबसे कम टाइम तक राज्यपाल रहे, उसके बाद कौन आए थे? अखलक और उर रहमान किदवई। ठीक है, नेक्स्ट जो आते हैं वो आते हैं जगन्नाथ पहाड़िया। जगन्नाथ पहाड़िया आते हैं। जगन्नाथ पहाड़िया जो थे 27 जुलाई 2009 से लेकर 26 जुलाई 2014, 2014 तक जो था जगन्नाथ पहाड़िया का जो था कार्यकाल रहा। ठीक है, और इनका जो जन्म हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? राजस्थान में हुआ था। जगन्नाथ पहाड़िया का जन्म कहाँ पर हुआ था? राजस्थान में हुआ था। ठीक है, वहीं इससे जो है इन्होंने अपनी जो भी लॉ डिग्री थी ये सब जो थी कंप्लीट की थी, बैचलर डिग्री, लॉ डिग्री सिर्फ सारी की सारी राजस्थान से पूरी की। उसके बाद ये हरियाणा के राज्यपाल जो थे 2009 से लेकर 2014 तक जो थे ये हरियाणा के राज्यपाल रहे थे। ठीक है, चलिए अगला नाम इंपॉर्टेंट है प्रोफेसर कैप्टन सिंह सोलंकी, कप्तान सिंह, कप्तान सोलंकी जो हैं उनके बारे में देख रहे हैं। वेट, कप्तान सिंह सोलंकी को जो है हरियाणा के जो राज्यपाल थे जगन्नाथ पहाड़िया, उनका उनकी जगह लेने के लिए जो था लाया गया था। ठीक है, इनका अगर हम बात करें जन्म की तो इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? इनका जन्म हुआ था मध्य प्रदेश में। ठीक है, कहाँ पर हुआ था इनका जन्म? मध्य प्रदेश में जो था इनका जन्म हुआ था, मध्य प्रदेश में।
और इनकी जो एजुकेशन हुई, इन्होंने ग्रेजुएशन किया था, पोस्ट ग्रेजुएशन इंग्लिश में, और बीएड की थी विक्रम यूनिवर्सिटी उज्जैन से और जीवाजी यूनिवर्सिटी ग्वालियर से। ठीक है, बट इनका जन्म मध्य प्रदेश में हुआ था, ये चीज़ इसमें बस याद रखिएगा, बाकी ज़्यादा कुछ यहाँ से पूछा नहीं जाता है यहाँ से। ठीक, चलिए, हाँ, इनका बट कार्यकाल आप देख सकते हैं, ये जो कार्यकाल इनका रहा हमें पता है 2014 तक जो है हमने जगन्नाथ पहाड़िया का पढ़ा था। उसके बाद 27 जुलाई 2014 से लेकर 24 अगस्त 2008 तक कौन रहे हरियाणा के राज्यपाल? कप्तान सिंह सोलंकी रहे थे। ठीक है, उसके बाद कौन आए? उसके बाद जो आए वो आए सत्यदेव नारायण आर्य। ठीक है, जो हरियाणा के कौन से राज्यपाल थे? सत्तरवें राज्यपाल थे। हरियाणा के सत्तरवें राज्यपाल थे सत्यदेव नारायण आर्य। ठीक है, अब यहाँ से पूछा जा सकता है कि ये कहाँ से बिलोंग करते थे, तो सत्यदेव नारायण आर्य की अगर हम बात करें तो इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था बिहार में। हाँ, बिहार में था सत्यदेव नारायण आर्य का। और अभी प्रेजेंट में अगर बात की जाए तो यह कहाँ के राज्यपाल हैं? त्रिपुरा के राज्यपाल हैं। ठीक है, और पार्टी आपको पता है बीजेपी से बिलोंग करते हैं, ये भारतीय जनता पार्टी से बिलोंग करते हैं। तो इतना वो आपसे पूछेंगे नहीं। तो त्रिपुरा से बिलोंग करते थे, त्रिपुरा वाला पहले भी आया था इनका कि ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो त्रिपुरा से, और सॉरी बिहार से बिलोंग करते हैं। अभी राज्यपाल कहाँ के हैं? त्रिपुरा के हैं, तो ये बिहार से बिलोंग करते हैं। ठीक है, और सबसे लास्ट में जो आते हैं वो आते हैं बंडारू दत्तात्रेय। जैसा कि आप सभी को पता है बंडारू दत्तात्रेय के बारे में क्वेश्चन पूछा भी गया कि कहाँ के राज्यपाल हैं, कहाँ से बिलोंग करते हैं। तो सबसे पहले तो ये एटीन्थ नंबर के जो है गवर्नर हैं, एटीन्थ गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय। और ये जो है तेलंगाना, तेलंगाना से जो है बिलोंग करते हैं। ठीक है, और इससे पहले का जो कार्यकाल था वो कहाँ का था ये पूछ सकते हैं आपसे। तो उससे पहले जो थे ये हिमाचल प्रदेश के, हिमाचल प्रदेश के क्या थे? राज्यपाल थे। और अभी कहाँ के हैं? अभी हैं जो ये हरियाणा के राज्यपाल, अट्ठारहवीं राज्यपाल हैं और तेलंगाना जो है ये बिलोंग करते हैं। इन्होंने जो है तेलंगाना की सिकंदराबाद सीट से जो था क्या लिया था, भारतीय जनता पार्टी की ओर से भाग लिया था। तो तेलंगाना की सिकंदराबाद सीट जो है आप इसमें याद रखिएगा। और 15 जुलाई 2020 से लेकर वर्तमान तक अभी भी जो है क्या है, हरियाणा के जो है राज्यपाल कौन है, बंडारू दत्तात्रेय ही हैं। ठीक है, चलिए अब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है एक बार देख लेते हैं जो पूछे जा सकते हैं आपसे। क्विक रिवीजन आप इसको बोल सकते हैं। देखिए शुरू करते हैं। अब सबसे पहला क्वेश्चन जो देखने को मिलता है और बार बार जो है एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, हरियाणा का प्रथम राज्यपाल,
तो हरियाणा के प्रथम राज्यपाल कौन रहे? धर्मवीर सिंह रहे। इसके अलावा और कहाँ कहाँ के राज्यपाल जो थे धर्मवीर सिंह रहे? तो वेस्ट बंगाल के रहे, मैसूर के रहे, कर्नाटक के रहे, तो वहाँ के भी जो थे राज्यपाल रहे थे और भारत कैबिनेट सचिव भी जो थे रहे थे ये। ठीक है, तो ये चीज़ इसमें याद रखिए। आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में राज्यपाल कौन है, तो बंडारू दत्तात्रेय। अगर आपसे पूछे कि बंडारू दत्तात्रेय ने तेलंगाना की किस सीट से बीजेपी में भाग लिया था, तो सिकंदराबाद से। बिलोंग कहां से करते हैं? तेलंगाना से। और कौन से नंबर के राज्यपाल हैं? अट्ठारहवें नंबर के राज्यपाल हैं। ठीक है, इसके अलावा आपसे पूछ सकता है लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? लोक सेवा आयोग के सदस्य की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल करता है। ठीक है, राज्यपाल जो है नियुक्ति करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहां से पूछा जा सकता है कि राज्यपाल कितने एंग्लो इंडियंस को मनोनीत करता है? एंग्लो इंडियन, तो राज्यपाल कितने एंग्लो इंडियन को मनोनीत करता है? तो एक को मनोनीत करता है। ठीक है, राज्य सरकार का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? तो राज्यपाल होता है। अब क्वेश्चन आता है सबसे लंबा कार्यकाल किस राज्यपाल का रहा? सबसे लंबा कार्यकाल ये हमने पढ़ा था बीएन चक्रवर्ती। ओके सॉरी, यहां लिख देते हैं बीएन चक्रवर्ती का जो कार्यकाल था वो सबसे लंबा रहा। कब से कब तक रहा? तो पंद्रह नौ उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर छब्बीस तीन उन्नीस सौ छिहत्तर तक। तो कितना रहा? लगभग लगभग दस साल जो है इनका कार्यकाल रहा था। ठीक है, तो ये आप बता सकते हैं, याद रख सकते हैं इसको। ओके, फिर आपसे पूछा जाए दूसरे नंबर के गवर्नर कौन बने हरियाणा के, तो बीएन चक्रवर्ती ही थे। इसके अलावा एक और क्वेश्चन आता है, भिवानी नहर, भिवानी नहर जो राज्य की सबसे छोटी नहर है, इसका नाम किस राज्यपाल के नाम पर रखा गया है? तो बीएन चक्रवर्ती के नाम पर जो है इसका नाम रखा गया है। ठीक है, फिर क्वेश्चन आता है सबसे कम समय तक कौन रहे राज्यपाल? सबसे कम समय तक, तो सबसे कम समय तक हमने पढ़ा कौन रहे? ओम प्रकाश वर्मा, ओपी वर्मा जो थे सबसे कम समय तक रहे। कब से कब तक रहे थे? 2 जुलाई 2004 से लेकर 7 जुलाई 2004 तक, केवल केवल फाइव डेज तक जो थे वो क्या रहे थे? हरियाणा के राज्यपाल रहे थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहां से इंपॉर्टेंट बनता है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि हरियाणा के, एक मिनट सॉरी, एकमात्र हरियाणा का मुख्यमंत्री जो राज्यपाल बना, नहीं सिर्फ पर आ, वो हरियाणा का नहीं बना था, ये चीज़ इसमें बस याद रखिए, तो यहाँ से इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा, वो हम मुख्यमंत्री में देख सकते हैं, ठीक है। फिर भी मैं बता देती हूँ कि एकमात्र हरियाणा का मुख्यमंत्री जो राज्यपाल बना, ऑब्वियस हरियाणा का नहीं बन सकता था, ठीक है, कौन बना था? बीडी शर्मा। कौन थे बीडी शर्मा? भगवत दयाल शर्मा। ये जो थे, जो क्या बने थे मुख्यमंत्री के साथ साथ, मतलब हरियाणा के मुख्यमंत्री तो बने ही, उसके अलावा ये क्या रहे, राज्यपाल भी रहे। कहाँ के राज्यपाल रहे ये याद रखिएगा बस, उड़ीसा और मध्य प्रदेश, उड़ीसा और मध्य प्रदेश के राज्यपाल बने थे, हरियाणा के नहीं बने थे। हरियाणा का कोई भी राज्यपाल हरियाणा का मुख्यमंत्री नहीं रहा है, क्योंकि हमें पता है हरियाणा के राज्यपाल जो भी रहे वो अलग अलग राज्यों से थे, ठीक है। तो ये चीज़ इसमें बस याद रखिएगा। ओके, आ, इसके अलावा देखिए और क्या बन सकता है यहाँ पे, आ, पहली महिला राज्यपाल जिनका जन्म हरियाणा में हुआ था, कौन थी? राज्य में जन्मी पहली महिला राज्यपाल, राज्य में जन्मी पहली महिला राज्यपाल कहां पर जन्मी? हरियाणा राज्य में। अब हरियाणा राज्य में पढ़, अगर उनका जन्म हुआ तो ऑब्वियस है वो हरियाणा के राज्यपाल तो नहीं होंगे, ठीक है। तो उनका नाम क्या था? चंद्रावती था। अब क्वेश्चन आता है कि वो कहाँ की जो थी राज्यपाल बनी थी, तो वो राज्यपाल बनी थी पांडिचेरी की, ठीक है, पुदुचेरी पांडिचेरी जो याद रखिए आप, पांडिचेरी पौंडीचेरी, ठीक है। यहाँ की राज्यपाल जो थी चंद्रावती बनी थी और ये हरियाणा में जन्मी पहली महिला राज्यपाल थी, ठीक है, याद रखिए। ओके, आपको थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा के देख सकते हैं कि राज्य का पहला पुरुष राज्यपाल जो बाहर का राज्यपाल बनाया गया, ठीक है, राज्य का प्रथम पुरुष, आ, प्रथम पुरुष कह लीजिए जो बाहर का राज्यपाल जो था, मतलब हरियाणा का पहला बंदा कौन था पुरुषों में जो बाहर का राज्यपाल बनाया गया था, तो वो कौन था? भगवत दयाल शर्मा। कहाँ के बने थे ये हमने देख ही लिया है। अगर यही चीज आपसे पूछी जाए कि राज्य में जन्मी पहली महिला जो किसी और राज्य की राज्यपाल बनी, तो वो चंद्रावती थी, ठीक है। तो दोनों पॉइंट आप याद रखिए, चंद्रावती वाला भी और बीडी शर्मा वाला भी, ठीक है। और इसके अलावा और भी बन चुके हैं बाहर के गवर्नर, लेकिन पहले पहले आप ये याद रखिए चंद्रावती और बीडी शर्मा। इसके अलावा देखिए और कौन कौन बन सके बन चुके हैं, आचार्य देवव्रत बन चुके हैं। देखिए आचार्य देवव्रत हरियाणा से बिलोंग करते हैं और इन्होंने पुलिस वाले पेपर में यही जो था थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए वहां पे क्या डाल दिया, आचार्य देवव्रत डाल दिया था, ठीक है। आचार्य देवव्रत राज्यपाल बन चुके हैं लेकिन हरियाणा के नहीं बने हैं। लेकिन क्वेश्चन में क्या था कि हरियाणा के राज्यपाल कौन कौन से रहे हैं। आचार्य देवव्रत राज्यपाल जरूर रहे लेकिन हरियाणा के नहीं रहे, क्योंकि जब ये हरियाणा से बिलोंग करते हैं तो हरियाणा के राज्यपाल तो हो ही नहीं सकते हैं। तो आचार्य देवव्रत जो थे राज्यपाल रहे लेकिन बाहर के रहे, ठीक है। तो राज्य में जन्मे व्यक्ति जो बाहर के राज्यपाल रहे उनमें कौन कौन आ जाएगा? चंद्रावती, बीडी शर्मा, आचार्य देवव्रत। इसके अलावा और भी नाम याद रख लीजिए, सुल्तान सिंह, ये भी जो थे रहे,
आ, प्रोफेसर गणेशी लाल रहे, गणेशी लाल और सत्यपाल मलिक, सत्यपाल मलिक। दो नाम और कौन से थे? बीडी शर्मा जो पहले बने थे बाहर के राज्यपाल, और महिलाओं में चंद्रावती। तो ये आप काउंट कर सकते हैं one two three four five six, six जन ऐसे हैं जो राज्य में जन्मे हैं लेकिन बाहर के राज्यपाल बने हैं, दूसरे राज्यों के राज्यपाल बने हैं। तो ऐसे कितने व्यक्ति हो जाएंगे? टोटल छह व्यक्ति हैं जो अपने राज्य में, हरियाणा राज्य में जन्म लेकर बाहर के जो है राज्यपाल बने हैं, ठीक है, मतलब दूसरे राज्यों में राज्यपाल बने हैं। तो ये चीज़ इसमें याद रखिएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे पूछी जा सकती है, ठीक, ओके। एक बार थोड़ा सा सीक्वेंस पे और देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए कौन आए थे, सबसे पहले धर्मवीर आए थे। धर्मवीर के बाद सबसे लंबा कार्यकाल बी एन चक्रवर्ती का था, तो नम, दूसरे नंबर के राज्यपाल कौन रहे? बी एन चक्रवर्ती रहे। तीसरे नंबर पर कौन आए? तीसरे नंबर पर आए नरूला, आर एस नरूला, ठीक है। चौथे नंबर पर कौन बने? देखिए चौथे नंबर पर बने, बने जयसुखलाल हाथी, जयसुखलाल हाथी। पांचवें नंबर पर कौन आए? पांचवें नंबर पर जो रहे वो रहे हरचरण सिंह बराड़, हरचरण सिंह बराड़, ठीक है। छठे नंबर के जो राज्यपाल रहे, छठे नंबर के राज्यपाल रहे एस एस सांथवलिया, सांधवलिया कुछ इस तरीके का नाम था उनका। सातवें नंबर के जो राज्यपाल रहे वो रहे जीडी तापसे, जीडी तापसे, गणेश वासुदेव तापसे कुछ ऐसा नाम था ना उनका, आ, गणेश देव तापसे, ठीक है। तो ये हो, हो गए सात नंबर के। चलिए उसके बाद आठवें नंबर पर जो राज्यपाल रहे वो कौन बने? वो बने S S M H Bruni, ठीक है, यही थे। नौवें नंबर पर राज्यपाल रहे एच ए बरार, हरि आनंद बरार, ठीक है। दसवें नंबर के जो राज्यपाल रहे वो रहे महावीर, सॉरी उससे पहले धनिक लाल मंडल थे, धनिक लाल मंडल। याद रखिए धनिक लाल मंडल के टाइम पे क्या हुआ था? तीसरा राष्ट्रपति शासन लगा था, तो दसवां नंबर इंपॉर्टेंट है इनका, याद रखिए। ग्यारहवां ग्यारहवें नंबर पर आए महावीर प्रसाद, महावीर प्रसाद। बारहवें नंबर पर आए बाबू परमानंद, बाबू परमानंद। और तेरहवें नंबर पर आए ओपी वर्मा, वर्मा थी, सॉरी शर्मा लिखा जा रहा है बार बार, ओपी वर्मा, ओम प्रकाश वर्मा, ठीक है, जिनका कार्यकाल पांच दिन तक रहा सबसे कम। ओके, चौथे नंबर के जो राज्यपाल बने वो कौन बने थे? A R Kidwai, A R Kidwai. और ए आर किदवई की जगह कौन आए थे? पंद्रहवें नंबर पर आए जगन्नाथ पहाड़िया। और जगन्नाथ पहाड़िया हमने पढ़ा था, जगन्नाथ पहाड़िया को किसने रिप्लेस किया था? कप्तान सिंह सोलंकी ने किया था। तो सोलहवें नंबर के हो जाएंगे कप्तान सिंह सोलंकी, ठीक है। कप्तान सिंह सोलंकी की जगह कौन आए? सत्यदेव नारायण आर्य,
सत्यदेव नारायण आर्य। और अभी प्रेजेंट में कौन है हरियाणा के राज्यपाल? बंडारू दत्तात्रेय, ठीक है, बंडारू दत्तात्रेय। तो ये 18 के 18 आप याद रखिएगा। एक और, एक बार और आप सीक्वेंस देख सकते हैं इसकी, इजीली आपको याद हो जाएगी। पहले धर्मवीर थे, दूसरे बीएन थे, तीसरे नरूला थे, चौथे जो थे जयसुखलाल हाथी थे, ठीक है। पांचवें पे बराड़ आए, छठवें, छठवें पे संधवालिया, सातवें पे जीडी तापसे थे, आठवें पे बरूनी थे, नौवें पे बरार था, दसवें पे धनिकलाल मंडल, ये द-, दसवां याद रखिए धनिकलाल मंडल, ठीक है। इसमें ही तीसरा जो था राष्ट्रपति शासन लगा था। ग्यारहवें पे महावीर प्रसाद आए, द-, बारहवें नंबर के बाबू परमानंद थे, तेरहवें के ओपी वर्मा थे जो कि सिर्फ 5 दिन तक रहे थे, आ, चौदहवें नंबर के ए आर किदवई रहे। इसके अलावा पंद्रहवें पे जगन्नाथ पहाड़िया, कप्तान सिंह सोलंकी, सत्यदेव नारायण बंडारू, वैसे भी ये चार तो वैसे भी आपको याद ही हो गए होंगे। जगन्नाथ पहाड़िया की जगह किसने ली? कप्तान सिंह सोलंकी ने। कप्तान सिंह सोलंकी की जगह ली सत्यदेव नारायण आर्य। और अभी प्रेजेंट में कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। और पहले दूसरे भी जो है याद रखिएगा, फर्स्ट सेकंड याद हो गए, दसवां आपको याद हो गया, ठीक है। एक और हमारा रह गया चौथे नंबर का जयसुखलाल हाथी, जिसमें 1977 क्या लगा था? 1977 में दूसरा जो था राष्ट्रपति शासन लगा था। तो ये चार नाम तो आपको ऑब्वियसली पता होनी ही चाहिए, साथ साथ पूरी अगर आप याद कर लेते हैं सीक्वेंस तो बेटर है। दो तीन बार अगर आप पढ़ेंगे इनको सीक्वेंस में तो इजीली आप याद रख भी पाएंगे। ओके, तो जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें बनती थी वो मैंने आपको इसमें बता दी हैं, जो आपसे पूछी जा सकती थी वो सारी की सारी जो है इसमें कवर हो गई हैं। थैंक यू सो मच। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you so much.